जैश्री किष्णे बच्चो आज की वीडियो में हम साइट वर्ड को मेनिंग के साथ जानेंगे हिंदी मेनिंग उसकी रहेगी तो आईए शुरू करते हैं वर्ड और वर्ड मेनिंग ओके? तो ध्यान से देखिएगा और सुनिएगा I, I means मै M, Y, My My means मेरा M, E, Me Me means मुझे C, A, N, Can Can means सकता हूँ या सकती हूँ Y, O, U, U You means आप या तुम दोनों के लिए यूज करते हैं A, R, E, R R means है प्लूरल वर्ड के साथ R यूज करते हैं ओके बच्चो अब नेक्स्ट वर्ड सम प्रैक्टिस करेंगे H, A, V, E Have Have means पास W, I, T, H With With means साथ T, H, E, Y They They means वे S, A, I, D Said means कहा H, E, R, E Here Here means यहां T, H, E, R, E There There means वहां P, U, T Put Put means रखना D, O Do Do means करना ठीके बच्चो इस तरह से कुछ वर्ड्स मेंनिंग हैं और वे प्रैक्टिस करें S, W, E C means देखना G, O, Go Go means जाना T, O, To To means को W, E, V V means हम जो सभी साइट वर्ड्स की प्रैक्टिस अच्छे से करें A, T, At At means पर F, O, R For For means के लिए I, N, In In means में या फिर अंदर O, N, On On means पर U, P, Up Up means उपर O, F, Off Off means का I, T, It It means यह किसी भी निर्चीव चीज के लिए यह यूज़ करते हैं B, E, B B means होना ठीके? छोटे छोटे वर्ड्स हैं इनको अच्छे से लान करें H, A, D Had means था B, U, T But But means लेकिन N, O, W Now Now means अब S, O So So means इसलिए बच्चों इसी तरह साइट पर्ड की प्रैक्टिस करें और अगर वीडियो आपको अच्छे लगें तो सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रादे रादे